वेल्कम टूबर चैनल के वी 360 यह है केंद्री विदेले संक्टन का हाई फैली का question paper और subject है mathematics class है fifth चलिए इसको solve करते हैं कि टिक दे कर्यक्ट option 100,000 यानि की 100,000 वन स्टेंस है 100,000 यानि की 100,000 यह वाल हो जाएगा तो यहां पर लेख जकते हैं 100,000 यह हो जाएगा नेक्स्ट है the angle of 90 is called जो 90 डिगरी का जो एंगल होता है उसको क्या बोलते हैं right angle तो यहां पर हो जाएगा और यह एंगल right angle हो गया the number of angles in a square is एक square बनाते हैं सबसे पहले तो एक square में कितने अंगल 1,2,3,4,4 यह है यहां पर 4 लिखते हैं नेक्स्ट है 50 पैसे is दस दास ओफ 1 डिपी एक रुपई का 50 पैसे क्या होता है हाल fingernail होता है यहां पर किनकले होता है जन्बर नमबर that has only two factor is called dash number अगर आपका पास कोई number है जिसके की बड़ दो ही factor होते हैं तो इसको क्या बोलते हैं Prime नंबर वोलते हैं मानले हमारे पास 13 अच्छी तो फैक्टर हो सकते हैं एक तो और दूसरा 13 तो इसके के बड़ दो हैं इसलिए इसको को बोलता है प्राइम नंबर इसनंबर को बॉलता है प्राइम नंबर सेकल दक ऩाइन नंबर के इन में कॉम पोजिट गाऊज़ा है इसका उलटा है फिर होगा I तो ये 29 को 19 को केफल वन और इसका से अ मैगर इसका फेक्टर 1 और 19 होगा लेकिन 27 के और भी दू के अलावा फैक्टर्स हो सकते हैं 1 and 27 के अलावा भी 9 हो सकता है 7 3 हो सकता है तो यह सारे फैक्टर्स इसके हो सकते हैं लेकिन इनके 29 and 19 के केबल 29 होगा और इसका 1 ओगा 19 का 19 होगा और वन होगा तो यह उन्पोजिट नमबर ना होके एक बलके नमपर हमारा कहीं 27 तो यह हो जाएगा नेक्स्ट टू इंटू राइट एंगल अगर राइट एंगल कितना होता है 90 डिग्री होता है इसका टू से मल्टिप्लाइ करें कितना हो जाएगा 180 डिग्री तो यहां पर आजाएगा 180 नेक्स्ट नेक्स्ट है बिट क्या हो, मतलब cost क्या होगी, तो 12 into 2 कितना हो गया, यह हो जाएगा 24, और half का हो जाएगा, plus half का हो जाएगा, 6, तो हो जाएगा 30 रूपीज, यहां पर आजाएगा 30 रूपीज, नेक्स्ट, यहां 30 रूपीज अप्शन भी है, next dash is a factor of every number, कोई भी number है, उसका factor होता है, 1 हमेशा किसी भी number का factor होता है, तो मालिया आप 1 हो, 2 हो, 3 हो, 4 हो, सबका factor 1 होता है, next is out of these 3 digit numbers, आप पर आपको 3 number दिये गए हैं, 3 digit number हैं सारे कि सारे, which look the same on half turn, अब आपको बताना है, half turn करने पर, counts आपको same दिखेगा, तो 888 यह इसको अगर बाया, यह उल्टा कर दो गया, तो क्या दिखेगा, same ही दिखेगा, यह हमारा answer रहेगा, next is there are about 2 lakh trees in a jungle, एक जंगल में 2 lakh क्या हैं, ट्री हैं, half of them are name tree, आधे क्या है name tree, what is the number of trees which are not name tree, तो आधे क्या होगा, यानि कि 2 lakh में 1 lakh क्या होगा, नेम ट्री होगा, तो आधे क्या होगा, जो नेम ट्री नहीं है, तो 1 lakh उसमें हो जाएंगे, जो नेम ट्री नहीं है, next is there are, sorry, the area of a rectangle, whose length is 5 cm, breadth is 2 cm, तो आपके पास एक rectangle दिया गया, rectangle आपको पता है कैसा बनता है, तो इसकी length हो गई 5 cm and 2 cm की width हो गई, अब आपको बताना है इसका area, तो area क्या होता है, L into B rectangle का, तो 5 into 2 that is 10 cm square, यहाँ पर कहीं आंसर है, यह वाला आंसर सही है, next है, 4 is a factor of, अब यहाँ पर option है 12, 14 and 41, तो आपको बताना है किस number का factor 4 होगा इन में, तो आप इसको 4 से multiply करेंगे तो इसको divide करेंगे तो नहीं होगा, 4 से इसको divide करेंगे तो यह भी नहीं होगा, जब इसको करेंगे तो यह divide हो जाएगा, 4 into 3, यानि कि यह वाला आंसर हमारा सही है, तो यहाँ पर 12 बाजाएगा, next, the number that have more than two factors are called, एक number जो जिसके दो से ज़्यादा factor होते हैं, उसको क्या बोलते हैं, composite number बोलते हैं, हमने पढ़ा, और जिसके एक दो से कम factor होते हैं, दो, sorry, दो factor या, cable दो ही factor होते हैं, उसको prime number बोलते हैं, next है, the English alphabet A has dash symmetry, अब आपको पताना, A में कितनी symmetry हैं, अगर यहां से इसको काटेंगे, तो क्या होगा, divide करेंगे तो यह, एक symmetry हो गई, लेकिन ऐसा करेंगे, तो यह नहीं आएगा, इसमें केवल एक ही symmetry है, that is, यहां पर आए answer होगा, इसका one symmetry, यहां पर लिखने हैं कि one symmetry, what should come next, अब आपको बताना है, यहां पर क्या आएगा, n, z, n, z, तो हम लोग देख रहे हैं, n repeat, n हुआ, फिर z आया, n के बाद, z के बाद n आया, फिर z, तो यहां पर n आ जाएगा, फिर z आ जाएगा, तो यहां पर next आएगा, n, के बाद एक बूछा है, तो n आ जाएगा हैं आपर, next, read the map, camp map, and answer the following, आपके पास एक map दिया गया है, camp का आपको बताना है, इसमें क्या क्या है, the robot or death of the campfire, अब इसमें सबसे पहले इसको देखते हैं, क्या है, यह water का है, यह land का है, यह robot, campfire का symbol है, यह cabin है, यह tent है, यह camping trailer है, क्या है, चो भी है, फिर इसके बाद अब क्या करना है, आप आपको बताना है, the robots are death of the campfire, campfire, campfire हमारा यह है, तो campfire यह है, ठीक है, आपको बताना है, जो robots हैं, वो कहाँ पर हैं, north में हैं, east में हैं, west में हैं, तो robot हमारी यह वाली हैं, तो वो इक किस साइड में हैं, यह है, east में, ठीक है, तो यह east हो जाएगा हमारा, यहाँ पर आजाएगा, east है, यहाँ पर east हो गया, next है, the camping trailers are, days of the tent, अब tent देखे काँ पर हैं, इस ये नॉर्थ में दिख रहे है यह नौर्थ हो जाएगा यहां पाल जाएगा नएक्स्ट, Ñप से केबिन कि तरह है, तो केबिन हमारे केबिन यह है, तो केबिन हमारे इस तरफ है यानि कि east में, west में है तो यह हो जाएंगे west में the campfire is dash of the camping trailer EPTL 좋아 को कहाँ पर है camping trailers हमारे यह है ठीक है? तो इसके campfire किस तरफ है? سाउथ की तरफ campfire is south of south of तो इस तरह से इसको में बताना था नेक्स है नॉलिज पार्ट में फिल इन ब्लैंक्स यहाप आपको बताना है क्या आएगा यहाप पर 48 इंटू डैस 13 इंटू डैस तो यहाप यहापर 13 आ जाएगा यहापर 48 आ जाएगा नेक्स्ट है सर्कल दन मल्टिपल्स आफ थर्टिन अब आपको बताना इसमें 13 का मल्टिपल काउन काउन से हैं तो अगर आपको टेबल पता हुआ थर्टिन को तो आराम से कज़ रखते हैं थर्टिन तूज थर्टिन फाइब से हई है है हुआ है है a छ legion 6-96 kron boi 9-991 ना इन 2-11 फिर 9-11 three nine nine when pikachил 11 से मुल्टिप्लाव करेंगे तो इह नाइन को क्रिल से मुल्टिपलाय करेंगे तो इस तीन हमारे cane मुपर्स टर्कल दाएट टैन का फ्राप्टर कहून से हो जाएंगे टैन्स करके देख लेगे यह फैक्टर अपका हो जाएगा वन तो हो गई सबका होता है फिर अब देखिए इसमें टू हो जाएगा टू से नाइन थ्री से करेंगे तो तो यहाँ पर है नहीं थ्री है नहीं फाइब नहीं होगा टू एंड त्री सिक्स हो जाएगा यह बन तो होई है सब्सक्राइब इस बहुत हो जाएगा फाइब नहीं होगा नहीं होगा ट्वेंटी नहीं होगा तो फैक्टर से इस दो है नेक्स्ट ड्रॉद टू ट्रेक्टेंगल उसिंग ट्वेल्व स्क्वाइब अफ सेम अरिया आपको रेक्टेंगल ट्रॉग अना एक स्वेल्व स्क्वाइब से वान टू त्री फोर फाइव शेक्स सेवें एट नाइन टैन कि इ लेवेंट से त्व टू ट्वह रिए और तो यहक्ट्रेक्टेंगल यह हो जाएगा त्युक्त किया करना होगा बीच वाले एक लीज़े राइन हैं कहना होगी हटानी और वास मारा बन गया एक रांगा स्टेंगर दूसरा हम क्या कर सकते हैं इसका हाफ करते हैं यह 6 और इसको इस तरह से हम करते हैं तो इसमें भी काउंट करेंगे तो आपके 12 हो जाएंगे boxes हमारे squares 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 तो इस तरह से 2 rectangle हमने बना लिया complete the pattern pattern को complete करना है यहाँ पर क्या हो रहा है 9-1 divided by 8 1 हो जाएगा पर यहाँ पर क्या हो रहा है है कि 98 मैश 2 0-96 हो जाएगा और उसको 8 से डिवाइट करेंगे तो यहाँ बेर 12 हो जाएगा अब पैटन को देखते हैं तो यहाँ पर one था यहाँ के बाद 2 आ गया वन के बाद 2 और 3 हो गया फिर यहाँ पर यहाँ पर आएगा 1 2 3 4 5 आएगा 1 2 3 4 5 6 आएगा 8 समय कॉमन है कुछ नहीं करना फिर यहां पर देख रहे हैं 1 2 3 4 5 यहां पर 6 आजाएगा यहां पर 9 8 7 9 8 7 6 5 4 हो रहा है यहां पर 9 था 8 था 7 6 5 यहां पर 4 आजाएगा है इस तरह से से इस पैटन को पूरा करना था आगे दखते हैं अब तकंट टरी सिक्ष्ट रे संघर एक बास आपके पास वो किटने पासंख को करी कर सकती है वह 60 पैसंजर को करी कर सकती है 60 in this trip में how many passengers can it carry in a trip एक बार में 60 and 8 टाइम कशिक ना करेगा 8 इंट इन्टू 60 that is 60 into 8 तो यह जाएगा 800 8 into 6 कितना तो यह आंसर आजाएगा 480 persons परसंज परसंज एक बात है नेक्स्ट गीता सेल्स टोमेटो गीता है एक टोमेटो सेल काती है 20 रुपीस पर केजी अब आपको बताना है cost of 1 kg टोमेटो कितना है 20 रुपीस ठीक है आप क्या करना है 200 रुपे में कितने टोमेटो बेचेगी तो आपको बताना है टोमेटो इसको डिवाइट कर देंगे 20 से तो यह आजाएगा 10 ठीक है तो यह 10 आजाएगा 10 केजी टोमेटोस डेक्स है fill in the blanks यहाँ पर क्या आयेगा यह पर 24 यहां पर क्या है यहाँ पर 37 है तो यहाँप अब देखने 37 यहाँ पर आ गया 24 यहाँपर है तो यहाँपर 19 यहाँन नहीं ही निदर कर दिया 24 यहां पर हो जाएगा कि कि दोनों तरफ हमें नंबर क्या करना है इक्वल बनाना है इसके लिए में जो भी नंबर है उनको फिल करना है राइट त्री डिजिट नंबर वीच लुक्स दे सेम ओन हाफ टन तो त्री डिजिट का नंबर इस तरह कर सकते हैं यह हो जाएगा कि नेक्स्ट है अब इस पैटरन को देखना है यहां पर डॉट इस तरफ थे सारे और फिर क्या हुआ यह राध चाए और इस तरह को लिए अब क्या होगा यह उद्धर आ ख़ए और कर न्यक्स्ट में क्या होगा है सifterं फारत और ये बाले शारे- STEVE यहां हो जाएंगे कि इस तरह से यह होजाएगा ओर में इसमें क्या करना है पहले ये इस तरफ था फिर हमारा कि ये मैं ऐस्ट ढ olar rappelle फिर इदर भूंब गया इतर होम गया शोwnie 2 फार्वधर तो इसका पैटर्ण क्या है तो ये कैसे गोंब रहा है इस तरह से गोंब रहा है एंटी क्लॉक वाइज और कितना गोंब रहा है एक बार में एक बार में गोंब रहा है ओडिए नाइन्टी डिगरी एंटी क्लॉक वाइज को एक बार में नाइन्टी डिगरी रोटेट हो रहा है अग्यार पिक्चर विच इस ब्रेकिंग दरूल अब आपको बताने कौन सी पिक्चर ऐसी जो रूल को ब्रेक कर रही है तो देखें यह सबसे पहले ऐसी थी फिर इस हो गई फिर से इसको 180 डिगरी ट्रेंड किया तो यह सेम बन गई ऐसी फिर से यह बन गई फिर बन गई और यह वाली जो पिक्चर है यह क्या कर रही है ब्रेक कर रही है इसको इस तरफ नीचे होने चाहिए डॉट लेकिन यह उपर है तो यह वाली इसको में सर्कल करना है न 4 9 and 4 7 कितना आ जाएगा 9 and 7 कितना हो जाएगा 16 यहां पर 4 and 4 8 and 9 96 हो गया और 150 में से 96 को मैनस करेंगा तो 4 और यहां पर 14 मैनस 5 यहां पर आ जाएगा 54 अब 54 and 50 कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 104 अब यहां पर आ जाएगा 46 अब इनको और इनको आएट करेंगे कितना हो जाएगा 53 and 49 कितना होगा 9 and 3 12 और यह हो जाएगा 10 102 102 माइनस 50 यानि 50 40 48 यहां पर आ जाएगा यहां पर आ जाएगा 52 तो इस तरह से है हमारा जो मैजिक स्क्वायर है इसको हमने कंप्लीट कर दिया है फिर आगे नेक्स क्वेशन क्वेशन नाइन कंप्लीट मैजिक हेग्जाओन हेग्जाओन को हमें कंप्लीट करना है तो इसको यह पूरा नहीं है तो चलो आगे देखते हैं डूएस डारेक्टर जैसा बताएगा वैसा करना है कंप्लीट दस शेप सो देर इसे इस एडिए इस फूर स्क्वायरी चेंटीमेटर आपको इसका एरिया बतना नहीं पूर स्क्री सेंटीमेटर तो इस तरह इसको ड्रौ कर से हम टैंगे तो आंड है यह झांघ्रिक है दो यह ओक जाया है लग वो कि पूर स्कॉर सेंटीमेटर अगला है एंगल आपको एंगल बताना है यह एंगल बन रहा है काउन सा एंगल है तो यह एंगल बनेगा आपका अगर यहां पर यह होती है आर एंड तो हम इसको बोलते है 90 डिग्री लेकिन 90 डिग्री है यहां पर एंगल नहीं बन रहा तो यह काँ सा एंगल बन रहा है कि आप्टी उस एंगल हुआ टाइम बताना है टैन एंगल बता दिया और टाइम बता दिया नेक्स ए फाइंड़ कॉमन मल्टिपल्स अव थी एंड फिफिटीन के क्यों मल्टिपल्स काँन काँन से हो सकते है एक तो फिफिटीन हो जाएगा 15, एक तरफ 3 कर दिया और यहां पर कर दिया 5, तो यह 15 हो जाएगा, फिर इसके लाबा 60 हो सकता है, अब आगे हैं, find the two common factors of 25 and 35, तो common, आपको बताना वक्त काउन से factors होंगे, तो 25 यह हो गया और 35 यह हो गया, तो एक तो हो जाएगा हमारा 5, 25, दूसरा हो जाएगा, इसको एसाना लिखके यहां पर लिखेंगे, 25 and 35, common हमारे बताना है, एक 5 हो जाएगा, एक, दूसरा हो जाएगा 1, ठीक है, तो यह हमारे दो common factors हो जाएगा, नेक्स्ट, look at these stamps and answer the question, इस तरह question हम पहले भी कर चुक है, यह stamps दी गई है, आप आपको बताना है, which stamp has the smallest area, तो आपके पास यह smallest area, दो, इसमें 1, 2, 3, 4 squares दिख रहे हैं, तो यह यहाँ पर लिख देंगे, इसका area सबसे छोटा है, smallest means, सबसे छोटा, which stamp has biggest area, आप आपको बताना है, biggest area किसका है, तो इसका area biggest है, क्योंकि इसमें सबस्यादा squares दिख रहे हैं, तो यह हो गया, 18 है, दोनों का difference बताना है, 18-4 कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, 14 square centimeter, नेक्स्ट है, problem solving ability, इसमें कुछ question है, उसको करते हैं, तो यह हमारे पास box दिये गए, सारे सारे हमारे जो hours होते हैं, कितना होते हैं, 24, तो 24 boxes हैं यह, तो पिसक में देखना है, sleeping कितना है, one third of day, one third यानि कि 24 का one third कितना होगा, यह हो जाएगा, eight, eight hours कितना होगा, sleeping का, तो आपको बताना है, how many hours does Arun take for sleeping, sleeping कि लिए कितना यूज करता है, eight hours हो जाएगा, eight hours, next है, play, playing, one eighth of day, one eighth of day, तो day का one eighth कितना हो जाएगा, 24 का one eighth हो जाएगा, eight, यानि three, three hours, playing three hours हो गया, next है, studying one fourth of day, one fourth यानि कि 24 का one fourth हो जाएगा, six hours, तो यह हो जाएगा, studying six hours, next है, which part of the day does he use for the other activities, तो अब आपने देख लिए, three hours, six hours, and eight hours, कितना हो गया, eight and six, 14 and three, 17, 17 hours हो गया, उसका किसमे, यह हो गया, यह सारी sleeping, study, और playing में यूज करता है, उसके बाद other activities में कितना, कितना यूज करता है, 24 माइनस कितना हो गया, 24 माइनस 17 हो जाएगा, seven hours, seven hours कितना पार्ट हो जाएगा, 24 का, तो यह हो जाएगा, seven upon 24, यह हो जाएगा, seven upon 24, next है, a car can go 40 km in an hour, एक घंटे में कार है, 40 km जा सकती है, how far can the car go in five hours, तो एक घंटे में 40 km, तो पांच घंटे में कितना जाएगा, जाएगी 40 into 5, multiply कर देंगे, तो यह जाएगी 200 km, 200 km, next है, सीता आंटी सोल्ट, 12 kg of apples, एक सीता आंटी है, जो नहोंने क्या किया, 12 kg apples को बेचा, कितने रुपे में, 480 रुपीज में, at what price did C sell 1 kg of apples, अब आपको बताना है, एक किलो का क्राइग, का प्राइस क्या होगा, तो आपको इसमें क्या करना है, 480 को डिवाइट कर देना है, 12 से 12, 40, 48 and 1, यानि कि 10, तो यह कितने रुपे के बेचा, 1 kg की कॉस्ट क्या गई, 1 kg की एपल की कॉस्ट हो गई, 48 रुपीज, नेक्स्ट है, राम लाल टुक 5,000 as bank loan, राम लान ले 5,000 रुपे बेंक लोन से लिया, ठीक है, और क्या करीदा, सीड खरीदा, he paid back, उसने पैसे back किये, पे किये, 430 रुपीज, हर महीने में उसने 430 रुपीज, पे किये, एक साल तक, how much money did she pay back to the bank, अब आपको बताना है, कितना पैसा उन्होंने पे किया, तो आपको 430 into 12 करना है, और आंसर इसका आ जाएगा, तो, हो जाएगा, बार 12 into 0, 12, 0, 12 into 3, 36, 4, 12 into 4, 48 plus 3, 51, तो उसने कितना पैसा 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 5,160 रुपीज पैसा पैसा नेक्स्ट रामुज वेजटेबल, field has 9 equal parts, तो आपको देख रहे हैं, रामु क्या है, रामु की shop है, field है, और उसमें क्या है, 9 equal parts में उसको divide कर रखा है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, देख रहे हैं, फिर उसमें क्या है, which vegetable grows in the biggest part of the field, अब आपको बताना है कि कौन सी जो vegetable है, biggest part में हो रही है, तो यहाँ पर सारे सारे के हैं, equal दिख रहे हैं, तो कोई भी ऐसी vegetable नहीं है, तो यहाँ पर बोलेंगे, all are, all are equal, अब बताना है, on what part of the does, does he grow potatoes, आपको बताना है, potatoes कितने पार्ट में ग्रो कर रहा है, तो potatoes कितने जगह पर है, potatoes one and two, तो यह हो जाए गड़, two upon nine, यह हमारा हो जाए गड़, two by nine part, part of his field, तो यह था हमारा आज का question paper, I hope आप सभी को समझ में आगे हो, तो पढ़ते रहे हैं, मिलते हैं, next video में थाइ,